अब बात करते हैं मध्यपूरा में जहां 40 साल के दूलहे की साधी 14 साल की दुलहन से हो रही थी दूलहा यूपी से मध्यपूरा पहुचा था साधी लड़की के माता पिता ने फूफा के कहने पर 30 हजार में तैकर दी थी जैसे ही इसकी जानकारी मुख्या को हुई उन्होंने प्रसासन को बताया इसके बात पहुचे अधिकारियों ने साधी रोका और दूलहा सहीद पांच लोगों को गिरफतार किया मामला मुरली गंज थाना छेतर के रजनी पर साधी चौक का है दरसल पुधवार को उत्तर प्रदेश के सामडी से आए एक 40 वर्सी व्यक्ति की साधी 14 वर्स की बच्ची से हो रही थी पिडित बच्ची को बहला फुसला कर उसके फुपा के घर साधी के लिदलालों के सहयोग से लाया गया था यहां उसकी साधी की पूरी तयारी हो चुकी थी लेकिन बेमेल जोडे को देखकर लोगों ने इसकी सूचना मुखिया को दे दी इसके बाद मामले में प्रभारी बाल विकास परियोजना परिशत पदाधिकारी मुर्ली गंज के पदपर काईरत अहमद राजा खान ने मुर्ली गंज थाने में केस दर्ज कराया है लड़की अभी अपने घर चली गई है मुखिया प्रतनिद राजीव राजा ने बताया कि बच्ची की उम्र करीब 14 साल है जबकि जिस ब्यक्ति से उसकी साधी हो रही थी उसकी उम्र 40 वर्स है लड़के ने अपना नाम जॉला सिंग पिता राम सरन सिंग घर डाभेरी बुजुर्ग थाना जिन जाना जिला सामली उत्तरप्रदेश बताया है मुखिया की माने तो इस साधी के लड़की के पिता को 30,000 रुपर दिये गए थे वही लड़की के भाई ने बताया कि उसकी बहन की साधी उसे भी ना बताय की जा रही थी इस मामले में पुलिस ने जॉला सिंग समेथ बिहारी गंज थाना छेत्र के कठोतिया वार्ड दो निवासी मुहम्मद गफार जुलेखा खातून मुहम्मद जुबेर्त था कठोतिया वार्ड एक निवासी जैकिश्न दास एवं पूर्णिया जिला के जानकी नगर थाना छेत्र इसलामपुर वार्ड सोला निवासी मुहम्मद जावेद को भी गिरफतार किया है मुखिया प्रतनित ने बताया कि कोसी और सीमानचल में ऐसी घटनाएं काफी फलफूल रही है लड़की वाले को परलोब बंदेगा यह पूरा जिलिन